जय हिंद दोस्तों, इस नए वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं embedded system के बारे में, ठीक है। तो बहुत सारे आपके बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे embedded system के बारे में। embedded system क्या होता है, कहाँ पे यूज़ करते हैं, इसका कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, फंक्शनल डायग्राम क्या होता है, आपका स्ट्रक्चरल डायग्राम क्या होता है, कौन-कौन सा एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है, कहाँ कहाँ इसका यूज है, एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पे है, ये सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। और दैनिक जीवन में कहाँ कहाँ embedded system का यूज़ करते हैं, आपने देखा होगा वॉशिंग मशीन, फ्रिज, कूलर, ठीक है, कैमरा देखा होगा, टीवी देखा होगा, इन सब में embedded system का यूज होता है, लेकिन कोई जानता नहीं है कि उसमें embedded system का यूज होता है। तो आपका टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं embedded system के बारे में। सबसे पहले हम लोग बेसिक समझेंगे embedded system के बारे में, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ठीक है। तो embedded means something that is attach to another thing. कुछ ऐसी चीज़ें जो दूसरी चीज़ें से अटैच होती हैं उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, एम्बेडेड है, ठीक है। जब एक चीज़ किसी दूसरे चीज़ से अटैच होती है तो उसको हम लोग बोल देते हैं एम्बेडेड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं combination of hardware and software. तो embedded system जो होता है वो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, ठीक है, सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का कम्बिनेशन होता है। अगर हम लोग जनरली बात करें तो, अगर हम लोग स्टैंडर्ड बात करेंगे तो आपका तीन कंपोनेंट, मेन तीन कंपोनेंट होगा इसमें। एक आपका होगा हार्डवेयर, एक होगा आपका सॉफ्टवेयर, एक होगा आपका आर टी ओ एस, ठीक है, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। इन तीनों चीज़ जिस डिवाइस में रहेगा वही आपका क्या होगा, embedded system होगा। अगर स्टैंडर्ड बात करें, अगर जनरली हम लोग बात करें करें तो कह सकते हैं कि जो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का कम्बिनेशन होता है आपका embedded system. कहीं भी, भी आपको हार्डवेयर हार्डवेयर ऐसा कोई डिवाइस है जिसमें हार्डवेयर लगे हुए हैं, साथ ही साथ उसमें प्रोग्रामिंग की गई है, उसमें कोई सॉफ्टवेयर यूज हो रहा है, तो आपका वो embedded system के अंतर्गत आ जाता है। तो ज़्यादातर जो embedded system होते हैं उनमें microcontroller का यूज़ करते हैं, बट कुछ ऐसे आपके embedded system भी होते हैं जहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर का भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, आपका embedded system microcontroller based भी हो सकता है, आपका माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड भी हो सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। It is a microcontroller और micro processor based system which is design to perform a specific task. तो embedded system क्या होता है, स्पेसिफिक टास्क को डिजाइन करते हैं, स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए हम लोग डिजाइन करते हैं embedded system का। क्या होता है आपका microcontroller या फिर माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड सिस्टम होता है। आपका embedded system क्या होता है, microcontroller या फिर माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड सिस्टम होता है जिसको स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए सिर्फ एक ही काम को, एक विशेष काम को करने के लिए इसको डिज़ाइन किया जाता है, जो embedded system है। जैसे आप वॉशिंग मशीन देखे होंगे तो उसमें हम लोग देखते हैं कि, कि सिर्फ कपड़ा धुलने के लिए उसका यूज होता है, ठीक है, इसलिए वो क्या है आपका embedded system है। टीवी हम लोग देखते हैं तो सिर्फ उसमें टीवी जो फिगर है, जो पिक्चर है उसको हम लोग देखते हैं तो सिर्फ एक ही काम हो रहा है, स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म कर रहा है, तो वहाँ पे भी हम लोग यूज़ कर रहे हैं embedded system का, ठीक है। तो और आपका हो गया प्रिंटर, प्रिंट करने के लिए भी हम लोग जो यूज़ करते हैं embedded system है वो, ठीक है। सारी जगह आप देखेंगे अपने दैनिक जीवन में भी आप घिरे हुए हैं embedded system से, ठीक है। और आने वाले समय में भी embedded system का बहुत इंपॉर्टेंस होने वाला है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। For example a fire alarm is an embedded system. Fire alarm भी आपका embedded system है जो स्मोक, सिर्फ स्मोक को सेंस करता है, डिटेक्ट करता है कि यहाँ पे आग लगा हुआ है या फिर यहाँ पे धुआं हो रहा है, ठीक है। इसको क्या करता है, आपको डिटेक्ट करता है और बता देता है कि आपका फायर अलार्म आपको अलार्म दे देता है, ठीक है। यही सब है का आपका embedded system. चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। मैंने आपको बताया है कि आपका जो कंपोनेंट्स होते हैं embedded system में वो हार्डवेयर होता है, सॉफ्टवेयर होता है और आर टी ओ एस होता है, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम। इन तीनों का कम्बिनेशन होता है आपका जो embedded system होता है। अगर हम लोग स्टैंडर्ड बात करें तो, अगर जनरली हम लोग बात करेंगे तो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का कम्बिने-, कम्बिनेशन होता है embedded system. लेकिन अगर हम लोग स्टैंडर्ड में बात करेंगे तो आपका सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर और रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, ये तीनों कंपोनेंट होते हैं, तीनों पार्ट होते हैं आपके embedded system के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। So we can define an embedded system as a microcontroller based software driven reliable real time control system. तो हम लोग को डिफाइन कर सकते हैं embedded system को microcontroller बेस के आधार पे, ठीक है, सॉफ्टवेयर ड्रिवन के आधार पे, रिलायबल के आधार पे, रियल टाइम कंट्रोल सिस्टम के आधार पे, इन सब के आधार पे embedded system को हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं हिस्ट्री, क्या इसकी इतिहास रही है, क्या इसकी हिस्ट्री रही है embedded system की, ठीक है। तो in 1960 embedded system was first use for developing Apollo guidance system by Charles Stark Draper Draper at MIT. तो 1960 में जो embedded system है, फर्स्ट embedded system डेवलप किया गया था अपोलो गाइडेंस सिस्टम, ठीक है। अपोलो गाइडेंस सिस्टम डेवलप किया गया था, किसके द्वारा डेवलप किया गया था, तो चार्ल्स स्टार्क ड्रापर के द्वारा एमआईटी में इसको डेवलप किया गया था, फर्स्ट जो embedded system था, ठीक है, 1960 में। नेक्स्ट क्या है आपका, in in 1965 Atonix developed the D17B, the computer used in the Minuteman missile guidance system. तो 1965 में एटोनिक्स ने डेवलप किया डी सेवनटीन बी, जो कि कंप्यूटर के आधार पे इसको मिसाइल गाइडेंस सिस्टम में इसका यूज़ किया गया, वहाँ पे इसके लिए डेवलप किया गया डी सेवनटीन बी को, ठीक है, embedded system. नेक्स्ट पॉइंट है आपका, in 1968 first embedded system for a vehicles was released. अगर हम लोग बात करें फर्स्ट जो embedded system है वो ए व्हीकल्स के लिए, गाड़ियों के लिए जो फर्स्ट embedded system को डेवलप किया गया या फिर रिलीज किया गया, कब किया गया? 1968 में, ठीक है, 1968 में इसको रिलीज किया गया। चलिए नेक्स्ट हम लोग पॉइंट देखते हैं, अगला point, Texas Instruments develop the first microcontroller in 1971। तो टेक्सास इंस्ट्रूमेंट जो आपका कॉरपोरेशन है, जो कंपनी है, वो फर्स्ट Microcontroller को डेवलप की 1971 में, ठीक है, 1971 में फर्स्ट इंस्ट्रूमेंट्स जो आपका टेक्सास इंस्ट्रूमेंट कंपनी है, कॉरपोरेशन है, वो डेवलप की, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, in 1987 first embedded system OS V X works works was released by Wind River. तो विंड रिवर के द्वारा रिलीज किया गया फर्स्ट embedded system ओएस, ठीक है। कब रिलीज किया गया? तो 1987 में इसको रिलीज किया गया, जो first embedded embedded system OS था, इसका नाम था वी एक्स वर्क्स, ठीक है, और रिलीज किया गया था किसके द्वारा? विंड रिवर के द्वारा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका, by the late in 1990 first embedded Linux system appeared. तो 1900 के करीब में या फिर 1900 के बाद में first embedded Linux system appear आया, रिलीज हुआ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, the embedded market reach 140 million billion in 2013। 2013 की बात करें तो उस समय को जो मार्केट थी, ठीक है, एम्बेडेड जो मार्केट थी वो 140 बिलियन की थी, ठीक है, 140 बिलियन डॉलर की थी। और आज के समय में आपको पता होगा कि कितना ज़्यादा हो गया है इसका मार्केट, ठीक है, embedded system का मार्केट इस समय में बहुत ज़्यादा हो गया। सोचिए 2013 में 140 बिलियन आपका था embedded system का मार्केट, आज के समय में तो कई सारा, कई बहुत ज़्यादा आपके बहुत कई सारे बिलियन में होगा, ठीक है। तो एम्बेडेड जो मार्केट है इस बहुत तेज़ी से फैला है इस समय, और आने वाले समय में बहुत तेज़ी से फैलेगा इसका मार्केट।
इसके बाद हम लोग समझते हैं basic architecture of embedded system. Basic architecture क्या क्या होता है embedded system का। तो फर्स्ट आपका ब्लॉक देखने को मिलेगा सेंसर, फिर आपको मिलेगा ADC analogue to digital converter, फिर आपका प्रोसेसर एंड ASIC, फिर आपका मिलेगा DAC digital to analogue converter, फिर आपका मिलेगा एक्चुएटर, फिर आपका मिलेगा एक मेमोरी, ठीक है। यहाँ से रहेगा इस तरह से तीर का निशान, यहाँ पे देखेंगे इधर से तीर का निशान, यहाँ से देखेंगे यहाँ से तीर का निशान। तो सेंसर क्या होगा, जो भी फिजिकल एनर्जी है, जो भी आपका फिजिकल वेरिएबल है उसको मेजर करेगा और इसको चेंज कर देगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, ठीक है। यह इलेक्ट्रिकल सिग्नल आएगा कहाँ पे, एडीसी के पास आएगा। यहाँ पे एनालॉग जो सिग्नल है उसको चेंज करेगा ये डिजिटल सिग्नल में। डिजिटल सिग्नल आपका आएगा कहाँ पे, प्रोसेसर में। प्रोसेसर यहाँ से सारा चीज़ प्रोसेसिंग करेगा, डेटा कहाँ पे स्टोर कर लेगा, मेमोरी के पास। मेमोरी के पास डेटा स्टोर कर लेगा। अब यहाँ से जो प्रोसेसर का आउटपुट होगा वो कहाँ पे जाएगा, डीएसी के पास जाएगा। डीएसी क्या होता है आपका, डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर होता है। फिर यहाँ का जो आउटपुट होगा चला जाएगा आपका एक्चुएटर के पास और यहाँ से हम लोगों को मिल जाएगा आउटपुट, ठीक है। तो इस तरह से कुछ वर्क करता है embedded system. ये होता है आपका बेसिक आर्किटेक्चर, ठीक है, या फिर कहें बेसिक ब्लॉक ब्लॉक डायग्राम, दोनों कह सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं एक एक ब्लॉक को कैसे, सारा ब्लॉक है जो जो ब्लॉक दिया गया है वो क्या क्या होता है, कैसे वर्क करता है। तो आपका सबसे पहला जो ब्लॉक था वो सेंसर का था। तो measures the physical quantity and converts it and electrical signal. तो मैंने बताया है कि जो आपका सेंसर होता है फिजिकल एनर्जी को या फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करता है, उसको चेंज कर देता है इलेक्ट्रिकल सिग्नल में, ठीक है। इलेक्ट्रिकल सिग्नल को फिर से अगर हम लोग चाहते हैं आगे भेजने के लिए तो उसको कहाँ पे भेजेंगे, एडीसी के पास भेजेंगे, ठीक है। लेकिन और भी कुछ काम होता है जो सेंसर है उसका, जैसे आपका हुआ it stores, it also store the measured quantity to the memory. तो इसके द्वारा क्या होता है, जो क्वांटिटी को मेजर किया गया है उसको मेमोरी में स्टोर भी किया जा सकता है, ठीक है, करवाया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट आप क्या लिख सकते हैं, this signal can be ready by an observer by any electronic instrument such as ADC. तो यहाँ का जो सेंसर का आउटपुट होगा उसको हम लोग दे देंगे कहाँ पे, एडीसी के पास दे देंगे, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर के पास दे देंगे। अब यहाँ पे क्या प्रोसेस होता है, एडीसी क्या होता है आपका एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर, जो एनालॉग सिग्नल रहेगा उसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा, यही होता है आपका एडीसी का काम, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है मेमोरी। तो मेमोरी आपको पता होगा एक स्टोरिंग डिवाइस होता है जो डेटा को, इन्फॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए यूज होता है। आपकी जो इसमें मेमोरी सेल्स होती हैं दो तरह की इसमें यूज की जाती हैं, एक वैलेटाइल होता है, एक नॉन वैलेटाइल होता है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि वैलेटाइल मेमोरी क्या होता है और नॉन वैलेटाइल मेमोरी मेमोरी क्या होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स होंगे जो पढ़े होंगे वैलेटाइल मेमोरी और नॉन वैलेटाइल मेमोरी क्या होती है, इसके बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ठीक है, इसका आंसर।
चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अगला जो आपका ब्लॉक होता है वो प्रोसेसर का होता है। प्रोसेसर या फिर कहें ए एस आई सीज। तो this component process the data to measure the output and store it to the memory. तो जो भी आपका प्रोसेसिंग का सारा चीज़ होता है ये प्रोसेसर में होता है, और जो भी आपका इन्फॉर्मेशन है, जो डेटा है, वो चला जाता है मेमोरी में स्टोर हो जाता है, ठीक है, मेमोरी में स्टोर कर देता है। चलिए अब क्या होता है कि जो प्रोसेसर है वहाँ का जो डिजिटल सिग्नल है उसको भेजा जाता है डीएसी के पास, ठीक है, डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर के पास भेजा जाता है। ये क्या करता है, जो डिजिटल सिग्नल है, ठीक है, डिजिटल सिग्नल को फिर से एनालॉग सिग्नल में चेंज कर देता है, एनालॉग इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज कर देता है। और इसके बाद जब चेंज कर देता है फिर इसको हम लोग कहाँ पे देते हैं, तो एक्चुएटर के पास देते हैं। अब एक्चुएटर क्या काम करता है, तो एक्चुएटर क्या काम करता है, it allows you to compare the output given by the DAC to the actual output stored in in it and store the approved output in the memory. तो एक्चुएटर क्या होता है कि जो भी आपका डीएसी लगा हुआ है वहाँ से जो आउटपुट हम लोग को मिलता है वो जाता है कहाँ पे, एक्चुएटर के पास जाता है और उसको कंपेयर करता है, और कंपेयर करके फिर से मेमोरी में अगर कुछ इंफॉर्मेशन को स्टोर करने की ज़रूरत है तो स्टोर कर देता है, ठीक है। एक तरह से कंपेयर करने का काम करता है आउटपुट को एक्चुएटर जो होता है, ठीक है ना। तो ये होता है आपका सिंपल जितने भी आपके ब्लॉक्स हैं उसके बारे में बेसिक कॉन्सेप्ट आपके इसके बारे में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका है फंक्शनल डायग्राम। ये फिगर आपको किसी बुक में नहीं देखने को मिलेगा, आप देख लेंगे microcontroller and embedded system का बुक कहीं भी देखेंगे तो उसमें आपको ये फिगर नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। फंक्शनल आपका स्ट्रक्चर है embedded system का, बहुत ही सिंपल है। कई सारे आपके सेंसर लगे होंगे, इस सारे, सारे सेंसर का जो आउटपुट होगा वो किससे कनेक्ट होगा, सेंसर कंडीशनिंग से कनेक्ट होगा। और इसका जो आउटपुट होगा कहाँ पे जाएगा, प्रोसेसर या फिर पेरिफेरल के पास जाएगा। और इसका आउटपुट कहाँ पे जाएगा, आउटपुट इंटरफेस के पास जाएगा। इसका आउटपुट कहाँ जाएगा, एक्चुएटर के पास जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपका फंक्शनल स्ट्रक्चर होता है embedded system का। बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है, इसको आप स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। अगला हम लोग का टॉपिक जो है वो कैरेक्टरिस्टिक है। जो embedded system है उसके कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहला जो कैरेक्टरिस्टिक है लो कॉस्ट। Embedded system क्या होता है, ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है, एक्सपेंसिव नहीं होता है, इसका जो कॉस्ट है बहुत कम होता है, ठीक है। दूसरा आपका कैरेक्टरिस्टिक है हाईली स्टेबल होता है, बहुत ज़्यादा आपका स्टेबल होता है, ज़्यादा मूवेबल नहीं होता है, स्टेबल होता है embedded system. Less power requirement होता है, ठीक है, पावर की कम रिक्वायरमेंट होती है embedded system में, प्लस फाइव वोल्ट पे ही ऑपरेट करता है, ठीक है, जो embedded system होता है। अगर इसका माइक्रो कम जो भी आपका Microcontroller या माइक्रो प्रोसेसर है वो प्लस फाइव वोल्ट डीसी पे लगभग सारे जो माइक्रो प्रोसेसर हैं या फिर Microcontroller है वो वर्क करता है प्लस फाइव वोल्ट पे, ठीक है, प्लस फाइव वोल्ट डीसी पे ऑपरेट करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। हाई रिलायबिलिटी होती है, अधिक विश्वसनीय होती है, ठीक है। जो आपका embedded system है वो ज़्यादा विश्वसनीय है, ज़्यादा रिलायबल है। हाई एफिशिएंसी होता है, ज़्यादा एफिशिएंट होता है जो embedded system है। टाइम स्पेसिफिक होता है, एक निश्चित डिसाइड एक सर्टेन टाइम होता है कि इतने समय में इस काम को, एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करना है। फिर आपका मिनिमम यूजर इंटरफेस होता है, बहुत कम यूजर इंटरफेस इसमें होता है, ठीक है, मिनिमम यूजर इंटरफेस इसमें होता है जो भी आपका embedded system है, ठीक है। तो ये सारे आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक हैं embedded system के। चलिए सारी चीज़ें आपको बहुत आसान भाषा में, बहुत सटीक तरीके से, बहुत सिंपल तरीके से आपको बताई जा रही हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा, सारी चीज़ें आपको एक ही बार में क्लियर हो जाएंगी। इसके बाद हम लोग देख रहे हैं फीचर्स क्या है embedded system का। तो ऑल embedded system और टास्क स्पेसिफिक, तो सभी प्रकार की जो embedded system है उनका जो टास्क है वो स्पेसिफिक होता है, एक विशेष कार्य के लिए उसको डिजाइन करते हैं, ठीक है। चलिए, they do the same task repeatedly continuously over their timeline या फिर लाइफ टाइम। तो जो आपके embedded system होते हैं उनका काम जो होता है वो चेंज नहीं होता है, बार बार वही काम रिपीट करते हैं, ठीक है, बार बार वही काम रिपीट होता है, एक ही काम। अगर एक काम कर रहा है उसका पूरा हो जाएगा फिर से वही काम करेगा, दूसरा काम नहीं करेगा, कंटिन्यूसली अपना ही काम करता रहेगा, एक स्पेसिफिक जो टास्क होगा उसी को परफॉर्म करता रहेगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, अगला पॉइंट देखते हैं। Embedded system are created to perform the task within a certain time frame. तो जो embedded system होता है, जो भी टास्क स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करता है उसके लिए एक सर्टेन टाइम होता है, ठीक है, इसके लिए एक सर्टेन टाइम फ्रेम होता है जिसमें उस काम को करने के लिए इजाज़त दी जाती है, प्रोग्रामिंग की होती है। क्योंकि जो माइक्रो प्रोसेसर है या फिर Microcontroller है उसमें प्रोग्रामिंग होती है कि इस काम को सिर्फ इतने समय के लिए भी करना है आपको, ठीक है, इसलिए इसका जो टाइम है वो फिक्स होता है कि इस काम को इतने समय के लिए करना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं। They have minimum और नो यूजर इंटरफेस। यूआई इसको शॉर्ट में बोलते हैं, यूजर इंटरफेस को शॉर्ट में यूआई बोलते हैं। तो इसमें अगर वो यूजर इंटरफेस की बात करें तो ना के बराबर होता है, बहुत ही कम, अगर होगा भी तो बहुत कम यूजर इंटरफेस होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। जो embedded system है उसमें किसी भी प्रकार का यूजर इंटरफेस नहीं होता है, यही सब इसका फीचर्स है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अगला देखते हैं, अगला point.
A fully automatic washing machine works on its own after program set and stop once the task is over. आप सभी के घर में आप लोग देखे होंगे वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन का एक काम फिक्स होता है कपड़ा धुलने का, ठीक है। इस तरह से जो मान सकते हैं जो आपका वॉशिंग मशीन है वो क्या है, आपका एक प्रकार का embedded system है, क्योंकि इसका जो टास्क है, जो इसका काम है वो डिफाइन है कि कपड़ा धुलना है जो आपका वॉशिंग मशीन है उससे, इसलिए ये सारा क्या है आपका embedded system है। जैसे आपका कपड़ा धुल जाता है तो ऑटोमेटिक जो आपका वॉशिंग मशीन है वो क्लोज हो जाता है, स्टॉप हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि उसमें embedded system है, उसमें microcontroller का यूज़ किया गया है, उसमें प्रोग्रामिंग की गई है कि आप एक मिनट के लिए या फिर पाँच मिनट के लिए या फिर चार मिनट के लिए आपका जो वॉशिंग मशीन है वो चलेगा, निश्चित समय के लिए चलेगा, ठीक है। अपने वर्क को परफॉर्म करने के बाद वो स्टॉप हो जाएगा, फिर से उसको ऑन करेंगे तो फिर से अपना समय दे के चलेगा, ठीक है। अपने समय के लिए जितना उसको समय दिया गया है, निर्धारित की गई है, वो उतने समय में अपने कपड़े को धुल देगा, फिर से वो स्टॉप हो जाएगा। यही है आपका embedded system, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अगला फीचर क्या है। अगला फीचर क्या है embedded system का? Embedded system are built to achieve certain efficiency level. तो आपका एक निश्चित एफिशिएंसी लेवल अचीव कर सकता है embedded system जो है, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट है, they are small size, can work with less power and are not expensive. तो हमने देखा कि जो microcontroller होता है उसका जो साइज है बहुत ही स्मॉल होगा, जिसके कारण से embedded system का भी जो साइज होता है स्मॉल ही होता है। ज़्यादातर जो embedded system होते हैं उनका साइज़ देखने को मिलेगा स्मॉल ही देखने को मिलेगा, ठीक है। कुछ ऐसे हो सकते हैं जिसका साइज़ बड़ा हो, लेकिन बहुत सारे embedded system हैं जो आपके छोटे होते हैं, उनका कवर देखेंगे तो बड़ा होगा, कवर से कोई लेना देना नहीं है। जो इसमें मेन कंपोनेंट लगे हुए हैं, जो embedded system लगा हुआ है उससे मतलब उसका साइज़ आपका छोटा रहेगा। बाकी उसमें जो भी मोटर्स लगे होंगे, जो भी चीज़ें लगी होंगी, उससे का, उसके कारण से जो आपका डिवाइस है वो बड़ा हो गया, स्मॉल आपका लार्ज हो गया, तो उससे नहीं मतलब है। जो आपका उसमें microcontroller लगा हुआ है, जो embedded system लगा हुआ है, उससे मतलब है वो कितना छोटा है, ठीक है, कितना स्मॉल है। और लेस पावर की रिक्वायरमेंट होती है और ज़्यादा महंगा भी नहीं होता है embedded system जो आपका microcontroller बेस होता है, और सस्ता भी होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं हम लोग। Embedded system can not be changed और अपग्रेडेड बाय द यूजर. हम लोग अगर चाहते हैं कि यूजर जो भी हम लोग यूज़ कर रहे हैं, जो भी डिवाइस embedded system का डिवाइस हम लोग यूज़ कर रहे हैं, उसमें चेंजेस करना चाहते हैं या फिर उसमें अपग्रेड करना चाहते हैं, उसको अपग्रेड करना चाहते हैं, तो हम लोग नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वो पहले से फिक्स होता है, उसकी प्रोग्रामिंग पहले से हुई रहती है कि इस काम को इतने समय के लिए परफॉर्म करना है। तो अगर हम लोग चाहते हैं, यूजर चाहता है कि embedded system में कुछ चेंजेस कर दें या फिर उसको अपग्रेड कर दें, तो नहीं कर पाएगा। ये सारा आपका क्या है, फीचर है embedded system का।
नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट पॉइंट है आपका, they must rank high on reliability और स्टेबिलिटी। तो मैंने आपको पहले ही बताया embedded system जो क्या होता है, हाई रिलायबल होता है, हाई इफिशियंसी इसकी होती है, हाई स्टेबिलिटी होती है, स्टेबल ज़्यादा होता है, रिलायबल विश्वसनीय ज़्यादा होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके फीचर्स हैं। They are expected to function for long duration without the user experiencing any difficulties. तो किसी बिना बिना किसी समस्या के यूजर के साथ अच्छा एक्सपीरियंस देता है आपका जो embedded system होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अगला point, the micro processor और microcontroller are use to design embedded system. तो embedded system को हम लोग microcontroller का यूज़ करके या फिर माइक्रो प्रोसेसर दोनों का यूज़ करके हम लोग बना सकते हैं, बट जो ज़्यादातर आपका embedded system होता है वो microcontroller बेस्ड होता है, ठीक है। बहुत कम आपको देखने का मिले देखने को मिलेगा जो micro processor based embedded system, ठीक है। लेकिन दोनों का यूज़ करके हम लोग embedded system को डिज़ाइन करते हैं, जो आपका प्रोग्रामर है या फिर जो मैन्युफैक्चरर है वो डिज़ाइन करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, it need connected peripherals to attach input and output devices. अगर हम लोग इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को कनेक्ट करना चाहते हैं, एक दूसरे से अटैच करना चाहते हैं, तो उसके लिए पेरिफेरल डिवाइसेस की ज़रूरत होती है, पेरिफेरल्स का कनेक्शन की ज़रूरत होती है, ठीक है। कनेक्ट करने के लिए इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को कनेक्शन प्रोवाइड करने के लिए, एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए हम लोग किसका यूज करते हैं, तो पेरिफेरल्स का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, the hardware of an embedded system is used for security and performance. जो आपका हार्डवेयर सेक्शन होता है, जो आपका embedded system का जो हार्डवेयर सेक्शन होता है, उसका यूज हम लोग सिक्योरिटी पर्पज़ से करते हैं और फिर परफॉर्मेंस पर्पज़ से करते हैं। यहीं पे अगर हम लोग बात करें जो आपका embedded system में हम लोग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं, ठीक है, सॉफ्टवेयर का जो यूज होता है वो किसके लिए होता है, तो इसके फीचर्स के लिए होता है कि उस डिवाइस में कौन-कौन से फीचर्स हैं, इसके लिए हम लोग आपका सॉफ्टवेयर का यूज़ करेंगे और इसकी सिक्योरिटी के लिए हम लोग हार्डवेयर का यूज़ करेंगे या फिर परफॉर्मेंस के लिए हार्डवेयर का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपकी होती हैं, इसकी फीचर्स होती हैं embedded system की, ठीक है ना। चलिए इसके बाद हम लोग लास्ट देखते हैं एप्लीकेशन। embedded system कहाँ कहाँ पे यूज होता है, कहाँ कहाँ पे इसका एप्लीकेशन है। आप दैनिक जीवन में देखेंगे, अपने लाइफ में देखेंगे तो बहुत सारा जगह इसका एप्लीकेशन है। जैसे आप टीवी डेली देखते होंगे, डिजिटल कैमरा में होता है इसका यूज, कंप्यूटर प्रिंटर्स में होता है, वीडियो गेम्स में होता है, होम इंटरटेनमेंट सिस्टम में होता है, रेफ्रिजरेटर में होता है, ठीक है, जिसको फ्रिज बोलते हैं, फिर आपका वॉशिंग मशीन में होता है, माइक्रोवेव ओवन में होता है, एयर कंडीशनिंग में होता है, या फिर एसी जिसको शॉर्ट में बोलते हैं एयर कंडीशनिंग, इसमें होता है।
इसके बाद भी बहुत सारा एप्लीकेशन है, बहुत सारा यूजेज है embedded system का, जैसे आपका स्कैनर हुआ, ईसीजी मशीन हुआ, मॉनिटरिंग ब्लड प्रेशर हुआ, हार्ट बीट डिवाइसेस हुआ। आपकी मेडिकल के फील्ड में भी बहुत ज़्यादा यूज होता है embedded system का, ठीक है। फिर आपका एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम हुआ, फिर आपका म्यूजिक एंड एंटरटेनमेंट सिस्टम हुआ, इन सब में भी embedded system का यूज़ करते हैं। इसके अलावा आपका इंडस्ट्रीज, जो आपका इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस है उनमें भी यूज होता है, ऑटोमेशन में यूज होता है इसका, एरोस्पेस में भी इसका यूज होता है, और जो आपका नेविगेशन और गाइडेंस में सर्विस है उसमें भी होता है, और G P G P S में भी होता है, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम जिसको बोलते हैं, इसमें भी आपका यूज होता है embedded system. फिर आपका रूटर हुआ, सैटेलाइट फ़ोन्स हुआ, इन सब में भी आपका embedded system यूज होता है, या फिर इस इन सब में एप्लीकेशंस होते हैं आपके embedded system के। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा यूज होता है embedded system. आपके आज के समय में तो बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, आने वाले समय में भी बहुत ज़्यादा यूज होगा embedded system का, ठीक है। टेस्ला के द्वारा ऐसा काम बना, का, कार बनाया जा रहा है जिसमें किसी भी ड्राइवर की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ उसमें हम लोग embedded system का यूज़ करेंगे, microcontroller का यूज़ करेंगे जो ड्राइवर के रूप में काम करेगा। उससे उसको पहले प्रोग्रामिंग हो जाएगी उस microcontroller में, embedded system में, और वो अपने रास्ते पे चलेगी, ठीक है। तो ऐसा कुछ बनाया जा रहा है टेस्ला के द्वारा। तो ये सारी चीज़ें हैं embedded system के बारे में, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अगर आप बहुत डीपली में भी पढ़ेंगे तो बहुत मज़ा आएगा आपको पढ़ने में इसको, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से, बहुत आसान तरीके से, बहुत आसान भाषा में आपको समझ में आई होंगी, सारी चीज़ें आपको बहुत क्लियर कट समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, खुश रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद।